Android 16 देखा जाए तो शायद उम्मीद से पहले आ जाए, क्योंकि Android 16 का जो डेवलपर प्रीव्यू वन था, वो नवंबर 2024 में लॉन्च हो गया था। और अगर हम रिलीज़ टाइमिंग की बात करें तो गूगल आईओ में Android 16 ऑफिशियली आ सकता है या फिर जून तक भी आ सकता है। और इस बार देखा जाए तो जो गूगल रहती है, अपनी Pixel 10 सीरीज़ को भी पहले लॉन्च कर सकती है आईफोन से काफ़ी पहले। तो हाँ ये कुछ चीज़ें चल रही है। और ये देख के मैं आपको बता सकता हूँ कि Android 16 काफ़ी ज़्यादा जल्दी यहाँ पर आने वाला है। लेकिन इस बार Android 16 के साथ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चेंज है। वो ये है कि गूगल वाले Android को इस बार प्राइवेटली यहाँ पे डेवलप कर रहे हैं, जिसका मतलब गूगल ने ये किया कि पहले Android वर्जन क्या रहता था कि खुद डेवलप करते थे और उसके जो चेंजेस थे वो एओएसपी के अंदर करते थे, जिस कारण से एओएसपी के अंदर भी लेटेस्ट फीचर लेटेस्ट चीज़ें आती थी, जिसका यूज़ करके आप कस्टम रोम्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती थी। अब गूगल ने क्या किया कि प्राइवेटली काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बनाएँगे और धीरे धीरे ओएसपी के अंदर थोड़ा टाइम लेके निकालेंगे चीज़ें, यानी कि गूगल वाले पर एक कंपेटिटिव एडवांटेज लेना चाहते हैं और एओएसपी में जो Android obviously open source project रहता है, उसके अंदर चेंजेस ये लोग काफ़ी कम करेंगे और काफ़ी धीरे धीरे करेंगे, जिसका जो इंपैक्ट रहता है शायद यहाँ पे जो आपके कस्टम रोम वाला जो डिपार्टमेंट रहता है वहाँ पे पड़ सकता है और कस्टम रोम्स के लिए एक और खतरे वाली बात यहाँ पर हो सकती है। लेकिन अगर हम बात करें Android 16 की तो यहाँ पे कई सारे ऐसे फीचर्स आ रहे हैं जो बिल्कुल मैं देखूँगा कि ग्राउंड ब्रेकिंग तो नहीं है, लेकिन हाँ एक एडवांटेज यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं और एज एन ओएस के लेवल पे उसे बेटर यहाँ पे बना रहे हैं। यानी कि आप ऐसा नहीं समझ सकते कि आपका यूज़र इंटरफेस वगैरह टोटली यहाँ पे बदल जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला, चीज़ें वैसे की वैसी रहेंगी लेकिन उसके अंदर एक स्लाइटली इंप्रूवमेंट होगा। तो देखते एक एक करके कौन कौन से ऐसे फीचर्स को यहाँ पे Android 16 के अंदर इंप्लीमेंट किया जा रहा है जो शायद आप अपने फ्यूचर फोन्स में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहला फीचर निकाला जाएगा लाइव अपडेट का, यानी कि आप नोटिफिकेशन के अंदर लाइव ट्रैकिंग वगैरह यहाँ पर देख पाएँगे कि किस ऐप की किधर से किस तरीके से ट्रैकिंग हो रही है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है। काफ़ी हद तक इस फीचर की इंस्पिरेशन एप्पल के डायनामिक आइलैंड से ली गई थी, लेकिन जो लाइव अपडेट वाला फीचर है नोटिफिकेशन के अंदर ये काफ़ी सॉलिड फीचर होगा। यानी कि अगर आप खाना ऑर्डर कर रहे हैं तो आपको नोटिफिकेशन के अंदर ही धीरे धीरे पता चल जाएगा कि आपका खाना कितनी दूर है यहाँ पे। तो इस तरीके की चीज़ है। इसके अलावा लॉक स्क्रीन के अंदर भी मल्टीपल customization, विजेट्स, अलग अलग थीम्स वगैरह के भी ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, तो वो एक चीज रहेगी। इसके साथ ही एक इंटरेस्टिंग फीचर डाल रहे हैं हेल्थ रिकॉर्ड इंटीग्रेशन का, कि अगर आपका जो हेल्थ रिकॉर्ड रहेगा वो Android के अंदर इंटीग्रेट किया जा सके और आप एक ही जगह पे अपनी हेल्थ रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन गैदर कर सके और देख सके, एनालाइज कर सके। ये एक अच्छा फीचर है। और हेल्थ से याद आया, बैटरी हेल्थ के फीचर पर भी काम किया गया, जो कहा जा रहा है कि इस समय कुछ पिक्सल एक्सक्लूसिव रहेंगे, कुछ फीचर तो Pixel 9a में भी एक्सक्लूसिवली आने वाला है, लेकिन हाँ बैटरी हेल्थ और बैटरी हेल्थ कैसे बेटर की जा सके इसके ऊपर भी यहाँ पे Android 16 में यहाँ पे काम हो रहा है। इसके साथ ही अगर आप स्क्रीनशॉट एचडीआर वाला कैप्चर करेंगे तो एचडीआर क्वालिटी का स्क्रीनशॉट फाइनली यहाँ पे कैप्चर हो पाएगा। और ब्लूटूथ में भी एक इंटरेस्टिंग फीचर डाला है कि अगर आप एक साथ मल्टीपल डिवाइसेस में एक ही गाना ब्लूटूथ के थ्रू स्ट्रीम करना चाहते हैं तो वो पॉसिबल हो पाएगा। इस तरीके का कुछ फीचर रियलमी वगैरह ने डाले थे, लेकिन अब Android इसके अंदर नेटिवली इसको यहाँ पर लेकर आ चुका है। इसके साथ ही एक अच्छा फीचर लेकर आ रहे हैं Notification Cooldown का, यानी कि कभी आपके साथ हुआ है कि एक बार आपने इंटरनेट चलाया और ढेर सारी नोटिफिकेशंस आ गई, अब ऐसी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। सारी नोटिफिकेशंस जो रहेंगी ना वो नहीं आएँगी, सिर्फ पहले कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आएंगे, उसके बाद बाकी सारी फालतू नोटिफिकेशंस आएंगी। तो Notification Cooldown को भी फीचर डाले ताकि आप उन चीजों पे फोकस कर सके बजाय कि उन फालतू नोटिफिकेशंस के जो हर दूसरी ऐप यहाँ पे शो करती रहती है। इसके साथ ही foldables के लिए भी एक इंटरेस्टिंग फीचर आने वाला है, वो होगा अडेप्टिव ऐप्स का। अब देखा तो मार्केट में कई सारी ऐप्स ऐसी हैं जो ऑलरेडी फोल्डेबल और नॉर्मल स्क्रीन पे बहुत अच्छे तरीके से काम करती है, लेकिन मेजोरिटी की ऐप्स के साथ बताऊं प्रॉब्लम क्या है, वो अगर आप नॉर्मल यूज में काम कर रहे हो तो अलग काम करेगी, लेकिन अगर आपने उसे फोल्डेबल में अगर स्क्रीन खोल के अगर काम करो तो पूरी ऐप को रीस्टार्ट करना पड़ता है। ये रीस्टार्ट वाली प्रॉब्लम ना हो और जो ऐप है वो ऑटोमेटिकली अडेप्ट हो जाए बड़ी स्क्रीन के साथ, इस तरीके से यहाँ पे काम होगा। इसी के साथ ही जो एडवांस प्रोफेशनल video codec है उसका सपोर्ट यहाँ पर आने वाला है Android में। यहाँ तक कि एपीआई एनहेंसमेंट में बात करें तो Camera2 API थी उसके अंदर एनहेंसमेंट और इंप्रूवमेंट आएंगे, जिस कारण से आप बेटर क्वालिटी का कैमरा एक्सपेक्ट कर पाएंगे Android फोन्स के अंदर, बेटर वीडियो रिकॉर्डिंग कैपेबिलिटीज के साथ भी। और इसी के साथ ही one of the best feature जो आने वाला है वो आने वाला है सिक्योरिटी के रिलेटेड, ताकि कोई भी अगर स्कैमर अगर आपको कॉल कर रहा है और कॉल में आपको फंसा रहा है तो कॉल करते समय आपके फोन को हैक ना कर पाए, इस तरीके के भी सिक्योरिटी के फीचर्स इंप्लीमेंट किए गए। ओवरऑल बात की जाए तो ये कुछ छोटी छोटी चीजें। इसके अलावा privacy डैशबोर्ड को चेंज किया गया है, Android की अपडेट फास्ट कैसे की जाए वहां इंप्रूवमेंट किया गया है, विजेट्स को चेंज किया गया है, छोटे मोटे और भी ढेर सारे चेंजेस किए गए जो थोड़े से माइन्यूट लेवल के लगते हैं। लेकिन ओवरऑल मैंने बताया कि ये कुछ मेजर चेंजेस है जो आप Android 16 के अंदर यहाँ पर आएंगे। इसके साथ कहने का मतलब है कि Android 16 में इस बार चेंजेस थोड़े से कम है, लास्ट ईयर जैसे ही रहेगा यूजर इंटरफेस में, लेकिन कुछ काम की चीजें इंटीग्रेट की गई हैं। और हाँ, Android 16 को इस बार जून के महीने में ही यहाँ पे निकाल दिया जाएगा, जिस कारण से जो कंपनीज रहती है वो अपने फोन्स के अंदर भी काम कर पाए और अपने फोन के अंदर जल्दी से जल्दी अपडेट कर पाए। बेसिकली एप्पल के iOS से लड़ने के लिए एप्पल का iOS जो 19 रहेगा वो सितंबर में iPhone 17 के साथ अनाउंस हो जाएगा। उससे पहले ही इनका Android 16 मार्केट में फोन्स तक पहुंच चुका हो, सिर्फ पिक्सल फोन नहीं बाकी OEMs के फोन्स में भी हो और वो फोन्स मार्केट में लॉन्च हो चुके हो, उससे पहले ये चीज करने की कोशिश की जा रही है, मेन चीज। इसके साथ ही पिक्सल 4 में भी देखने वाली बात होगी वो लोग क्या नया करते हैं। अभी हाल ही में Pixel 9a को लॉन्च किया है, वो भी बहुत ही जल्दी यहाँ पर सेल पर आएगा। और Pixel 10 सीरीज के बारे में पता चल रहा है कि वहां पर भी वो लोग कुछ नया करने की कोशिश करेंगे, उसे भी यहाँ पे जल्दी लॉन्च करेंगे। तो ओवरऑल बात करें तो ये कुछ बात होती है Android 16 के बारे में। आप लोग क्या सोचते हैं Android 16 के बारे में, कौन सा फीचर पसंद आ रहा है, नीचे कमेंट बताइए। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.